अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में capital smart city में जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हो रही है उन विलास पे जो smart city का पहला कंस्ट्रक्टेड प्रोडक्ट ऑफर किया गया था मार्केट में बैक इन 2020। और आज के इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा कि जो विलास अभी पोजेशनेबल होने वाले हैं, स्पेसिफिकली ये पूरी वीडियो जो होगी ये पाँच मरला के विलास की होगी। बाद में स्पेसिफिकली जो है दस मरला, कनाल और दो कनाल के विलास की वीडियो सेपरेट बना दूंगा। इस वीडियो में सिर्फ हम पाँच मरला के विलास को डिस्कस करेंगे। ये जो विलास आप देख रहे हैं ये ग्रे स्ट्रक्चर है, यानी प्लस्तर का काम मुकम्मल हो चुका है और इन विलास के बिल्कुल सामने जो है वो है एक सौ अस्सी फुट की मेन बुलेवर्ड, जिसके जिसमें ऐसे है थर्टी फीट की मेन सर्विस रोड है, एक सौ बीस फुट की बुलेवर्ड है, फिर थर्टी फीट की रोड है, तो टोटल विड्थ बनती है एक सौ अस्सी फुट की। अब ये जो पाँच मरला के विलास हैं ये सारे के सारे रीसेल में हैं, इनमें कोई प्रोडक्ट ऐसी नहीं है जो इंस्टॉलमेंट अवेलेबल हो। इंस्टॉलमेंट पर सोसाइटी की तरफ से दो करोड़ अड़तीस लाख रुपए का payment plan है जो आप वेबसाइट पर जाके वेरीफाई कर सकते हैं। राइट now ये जो विलास हैं इनमें इस वीडियो में इन विलास का मैं स्ट्रीट व्यू प्लस के साथ जो डायमेंशंस हैं, जो रूम्स की डायमेंशन है, प्लस जो डेवलपमेंट अभी हो रही है उस हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। तो मोस्टली जिन मेंबर्स के पास विलास हैं, स्पेसिफिकली पाँच मरला की अलॉटमेंट है, उनको आइडिया हो जाएगा कि इस वक्त उनके उनके विलास का स्टेटस क्या है। राइट now क्योंकि सोसाइटी ने दो महीने तीन महीने बाद एग्जैक्टली possession जो है यहाँ स्टार्ट कर देना है, तो possession जब यहाँ पे रेडी होगा, जब यहाँ पे लोग आके रहेंगे, तो डेफिनेटली तब क्या, उससे पहले कैसे डेवलपमेंट और तब क्या होगी वो बाद में मैं रिपीटेड वीडियो बना दूंगा कि तब डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। राइट now पाँच मरला का इसमें इस वीडियो में तीन पार्ट्स होंगे। पहला जो पार्ट होगा वो उसमें ऐसा जो प्लस्तर वाला एरिया होगा जिसमें सिर्फ प्लस्तर तक काम हुआ है, मैं वो शामिल करूंगा। सेकंड पार्ट में आपको स्ट्रीट भी दिखाऊंगा कि पाँच मरला की जो स्ट्रीट्स बनती हैं वो कैसी बनती हैं। एंड थर्ड पार्ट इसी वीडियो में, ये तकरीबन पंद्रह मिनट की वीडियो होगी, इसी वीडियो में जिन विलास में पेंट्स वगैरह भी हुए हैं या पेंट्स का काम स्टार्ट हो गया है, मैं वो भी एक्सप्लेन करूँगा। राइट now जो वीडियो को फुटेज देख रहे हैं ये ग्राउंड, ये जॉर्जियन स्टाइल के विलास हैं जिनका ग्राउंड फ्लोर है। इसमें किचन की जो डायमेंशंस बनती हैं वो nine point six into eleven है। इसमें लिविंग रूम की डायमेंशन जो है वो twenty three point six into eleven point six है, तकरीबन एक बड़ा साइज़ बनता है। अगर आप देखते हैं कवर्ड एरिया टोटल इस विला का वो तकरीबन बनता है दो हज़ार पचास स्क्वायर फीट। अब इन विलास को सोसाइटी ने तीन साइजेस में ऑफर किया था और तीन स्टाइल्स में ऑफर किया था। अब पहला जो स्टाइल था वो जॉर्जियन स्टाइल था, जो फुटेज आप देख रहे हैं। बाकी इसकी जो एग्जैक्ट इसकी एलिवेशन है वो वीडियो के साथ लगा दूंगा, या अदरवाइज़ आप व्हाट्सएप पर राब्ता करके वो एलिवेशन ले भी सकते हैं। मैंने जब कमेंट्स में पहला कमेंट पिन कर दूंगा व्हाट्सएप का, तो आप मुझे मैसेज कीजिएगा, तो मैं आपको स्मार्ट विलास का जो ब्रोशर होगा जिसमें आपको डिज़ाइन होगा प्लस इनकी पूरी डायमेंशन होंगी वो क्लियरली विजिबल हो जाएंगी। जैसे कि मैंने वीडियो स्टार्ट में बात की थी, ये तमाम विलास जो हैं ये प्योरली कैश पे अवेलेबल है और रीसेल में अवेलेबल है, इनमें कोई भी प्रोडक्ट जो है वो फ्रेश पे अवेलेबल नहीं है। अब ये जो विलास बन रहे हैं सोसाइटी की तरफ से, जब सितंबर में इनका possession आएगा तो जाहिर सी बात है सोसाइटी ने एक बहुत अच्छी अनाउंसमेंट कर रखी है कि जिन मेंबर्स चाहें, जो मेंबर्स चाहें जिनको possession मिले विला का, वो अपने विला के लिए डेफिनेटली उनको रेंट आउट करने के लिए किसी इंडिविजुअल की ज़रूरत होगी, तो हम वो हेडेक भी खुद लेंगे, तो आपके विला को रेंट आउट भी किया जाएगा, वो भी सोसाइटी की तरफ से किया जाएगा। अब ये बहुत ही पॉजिटिव बात है कि जिन मेंबर्स ने ज़ाहिर सी बात है ओवरसीज़ हैं, स्पेसिफिकली जो यूके में रहते हैं, कनाडा में रहते हैं, यूएसए में रहते हैं, वो पाकिस्तान तो नहीं आ सकते ना। अब पाँच मरला के विला को रेंट आउट चढ़ाने के लिए आपको ज़ाहिर सी बात है डिफरेंट लोगों से राब्ता करना पड़ता है, डिफरेंट एजेंट से। सम टाइम कोई बात होती है, सम टाइम कोई बात होती है, फिर सारी और बहुत सारे तामझाम होते हैं कि विला की कंडीशन कैसी है या इस तरह डिफरेंट चीज़ें। तो सोसाइटी जब आपसे ये रेंट पे लेगी तो ज़ाहिर सी बात है मेंटेनेंस भी सोसाइटी के पास ही होगी। मेंटेनेंस सोसाइटी के पास होगी तो सोसाइटी जिस मेंबर को भी आगे ये रेंट आउट करेगी उन मेंबर से ज़ाहिर सी बात है कॉन्ट्रैक्ट में एफिडेविट में ये चीज़ लिखेंगे कि अगर घर में कोई भी डैमेजेस होते हैं तो आप इसके रिस्पॉन्सिबल हैं। आप जब घर में वापस हैंड ओवर करेंगे, यानी कि जब टेनेंट जब घर छोड़ेंगे तो वो सोसाइटी को इसी हालत में हैंड ओवर करके जाएंगे जिस हालत में ये विला आपको हैंड ओवर किया जाएगा, उस टेनेंट को हैंड ओवर किया जाएगा। तो ये बड़ी पॉजिटिव बात है। डेफिनेटली सितंबर ऑनवर्ड जब सोसाइटी की साइट पे इस वक्त अप्रॉक्सीमेट 987 विलाज हैं जिनका ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट होने को है। अब ग्रे स्ट्रक्चर से मुराद है कि प्लस्तर का काम कंप्लीट होने को है। अब इसमें हमने देखा होगा कि ग्राउंड फ्लोर पे कुछ पार्ट में जो सीलिंग का काम है वो भी शुरू हो गया है और कुछ पार्ट पे पेंट्स का काम भी शुरू हो गया है। ये आज की फुटेज है, आज यानी फिफ्टीन जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। अब हर आने वाले दिन के साथ जाहिर सी बात है चेंजेस होती जाएंगी, मजीद तब्दीलियाँ आएंगी इसमें स्ट्रक्चर में, ओवरऑल आपको एलिवेशन में डिफरेंट चीज़ें देखने को मिलेंगी। जो पोजेशनेबल होगा तो जाहिर सी बात है कि इसमें आज की जो सिचुएशन है और जो तब की सिचुएशन होगी वो वेरी डिफरेंट होगी। अब राइट now जो अभी ये जो विलास मैंने इसमें ऐड किए हैं वीडियो में, ये मोस्टली जो executive block बी में रिकॉर्डेड है। एग्जीक्यूटिव ब्लॉक बी में सिर्फ पोजेशन है पाँच मरला का, बाकी जो ब्लॉक्स हैं वहाँ पे अभी तक पोजेशन नहीं है। बाकी ब्लॉक्स में एग्जीक्यूटिव के जब पोजेशन होगा, जब विलास कंस्ट्रक्ट होंगे तो उसके हवाले से मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा। विलास मोस्टली ओवरसीज़ में बन रहे हैं, ओवरसीज़ ईस्ट में, और ओवरसीज़ ईस्ट में पाँच मरला के विलास स्पेसिफिकली सेक्टर ई में और डी में बन रहे हैं। उनके हवाले से मैं सेपरेट वीडियो ऐड कर दूंगा ताकि मेंबर्स को अपने विलास के हवाले से प्रॉपर अपडेट मिल सके। इस वक्त हम स्क्रीन पर पाँच मरला का स्ट्रीट व्यू देख सकते हैं। स्ट्रीट व्यू से मुराद ये है कि अगर आप देखें वॉल टू वॉल डिस्टेंस जो है ना वो चालीस फुट का है। अब जो भी पाँच मरला के विलास बन रहे हैं, कुछ विलास जो मेन रोड पे हैं वो तो एक सौ अस्सी फुट पे हैं, ज़ाहिर सी बात है उनकी तो विड्थ आप ऑटोमेटिकली आइडिया लगा सकते हैं। ये जो विड्थ है ये फोर्टी फीट है, यानी जो लेफ्ट साइड पे वॉल है घर की, इस वॉल से लेकर राइट साइड वाले जो वॉल है, यानी जहाँ से गैराज स्टार्ट होता है, ये वाला पार्ट जो ये चालीस फीट कहलाता है। चालीस फीट में से तकरीबन अठारह फीट का एसफाल्ट कारपेटेड रोड है, तीन तीन फीट के बीच में फुटपाथ है, तो अठारह प्लस छः चौबीस, और उसके अलावा सात सात फुट की आपके घर के सामने खाली स्पेस होती है, यानी ग्रीनरी के लिए या प्लांटेशन जो सोसाइटी की तरफ से की जाती है वो सोसाइटी की स्पेस होती है, आप उस पर कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। बट होता है कि आमतौर पर फोर्टी फीट की विड्थ इस तरह से डिफाइन होती है। अब फिफ्टी फीट की विड्थ देखते हैं अगर, तो फिफ्टी फीट की विड्थ में ट्वेंटी टू फीट का बीच में कारपेट रोड होता है, तीन तीन फीट के बीच में आपके आ जाते हैं फुटपाथ्स, तो आपका बन जाता है ट्वेंटी एट फीट। उसके अलावा ग्यारह ग्यारह फीट हर घर के सामने आपको एक्स्ट्रा स्पेस मिलती है लॉन के लिए, ग्रीनरी के लिए, जो घर के बाहर की टेरिटरी होती है, घर के बाहर की प्रीमिसेस होती हैं। घर के अंदर के प्रीमिसेस जो हैं वो पच्चीस बाय पैंतालीस का प्लॉट ही होता है, यानी जो प्लॉट की फ्रंट होता है ट्वेंटी फाइव फीट और डेप्थ जो होती है वो फोर्टी फाइव फीट, तो स्क्वायर यार्ड्स में एक सौ पच्चीस गज, और इस पर जो कवर्ड एरिया आपको मिलता है वो मिलता है तकरीबन दो हज़ार पचास square feet ground plus one के स्ट्रक्चर के साथ, यानी एक फ्लोर पे तकरीबन आपका एक हज़ार पच्चीस स्क्वायर फीट आपका कवर्ड एरिया आता है, अराउंड चार मरला समथिंग का एरिया बनता है जो आपका पर फ्लोर कंस्ट्रक्टेड एरिया होता है। ग्राउंड फ्लोर की अगर बात करते हैं तो ग्राउंड फ्लोर पे सबसे पहले आपके पाँच मरला के स्ट्रक्चर में चीज़ आती है, वो आता है आपके पाँच मरला में लेफ्ट साइड पे आपका गैराज आता है। गैराज के साथ अगर मैं इनकी डायमेंशंस भी एक्सप्लेन करना शुरू करूँ, गैराज की डायमेंशन क्या होती है या बाकी इस तरह की डायमेंशंस, तो मैं वो भी साथ एक्सप्लेन करता हूँ कि आम तौर पे जो मेन कंसर्न होता है वो होता है कि यार कि आपकी पार्किंग का। तो एक फॉर्चूनर गाड़ी, एसयूवी गाड़ी जो होती है, फॉर्चूनर कह लें या लैंड क्रूज़र कह लें, वो ईजिली पार्क हो सकती है, इतनी साइज़ का गैराज होता है। अगर मैं एग्जैक्ट डायमेंशंस पे जाऊँ तो जो पाँच मरला गैराज होगा वो होगा ग्यारह बाई पंद्रह या साढ़े पंद्रह गैराज। उसके बाद साथ राइट साइड पर ड्राइंग रूम होगा twelve point one zero into eleven का। उसके बाद अंदर जाते हैं लिविंग रूम में तो twenty point zero into eleven point six, उसके सामने पाउडर रूम है six point three into five, और उसके बाद दो बेडरूम्स होते हैं, एक सिक्सटीन बाई इलेवन और दूसरा जो किचन है नीचे ग्राउंड फ्लोर पे nine point one into eleven, और बैक साइड पे पाँच फीट ओपन स्पेस होती है। ये डायमेंशन आपको वैसे मेंशन करने का मकसद ये था यहाँ पे ताकि आपको इन जनरल आइडिया मिल सके कि पाँच मरला के एक स्ट्रक्चर में कितना आता है। वैसे मैंने जितनी घरों के डायमेंशन हैं, इंटरनल डायमेंशन हैं, वो हर वीडियो में मार्क की हैं। अब ये जो जॉर्जियन स्टाइल के विलास मैंने वीडियो में स्टार्ट में दिखाए थे, जो 180 फीट रोड वाले विलास थे, उन पर जो है वो सिर्फ प्लस्तर हुआ है, उन पर ये जो वाइट पेंट वाला काम है वो स्टार्ट नहीं हुआ, और मोस्टली घरों पर अंदर जो इवन जो गराज की सीलिंग है उसका काम भी स्टार्ट नहीं हुआ। अब इन विलास को देखें तो ये विलास जो है ये बैक स्ट्रीट पे हैं, उनकी एक स्ट्रीट पीछे है मेन रोड से बैक वाली स्ट्रीट पे, और यहाँ पे जो है ऑलरेडी जो है पेंट वर्क जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। अब घर में मुख्तलिफ यूनिट्स के अंदर टाइल्स की इंस्टॉलेशन शुरू हो चुकी है, और उसके बाद फिर फिनिशिंग टच आएगा, पेंट का फाइनल कोट आएगा, और बाकी जो इंस्टॉलेशन है जैसे वॉशरूम एसेसरीज हैं, जैसे कबर्ड्स हैं, जैसे वुड वर्क है, जैसे डिफरेंट दरवाज़ों का काम है, वो होगा। राइट now दरवाज़ों के लिए जो आपकी प्रॉपर स्ट्रक्चर होते हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। अंदर वाली साइड पे जो चीज़ें होनी हैं वो definitely with the passage of time जब होंगी तो डेफिनेटली मैं आपको अपडेट कर दूंगा। गैराज के अंदर ही आपको अंडर वाटर टैंक मिलता है जहाँ पे सप्लाई का पानी आएगा। आपको घर के अंदर बोर करवाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सोसाइटी की तरफ से आपको 24 आवर वाटर सप्लाई जो है वो हर वक्त मौजूद रहेगी विदाउट एनी एक्स्ट्रा कॉस्ट। घर के अंदर जो हर घर का सेपरेट मीटर है और सेपरेट मीटर के साथ साथ जो घर की जितनी यूनिट्स चीज़ें इंस्टॉल होंगी वो ए प्लस क्वालिटी की होंगी। इनमें ऐसा भी कोई चीज़ नहीं है जो सब ग्रेड लगाई जाए, क्योंकि ये एच एल का प्रोडक्ट है और एच एल की एक पाकिस्तान में हिस्ट्री है, ज़ाहिर सी बात है डेवलपमेंट की, उनके पास्ट है, तो उस लिहाज से उसको डेवलप किया जाएगा। अब मैं दोबारा आ गया हूँ इस घर के अंदर जहाँ पे पेंट्स हो चुके हैं। यहाँ पे लिविंग रूम की डायमेंशन आपको नज़र आ रही है 17.3 इंटू 11.6 तकरीबन आपका ये अगर कवर देखा जाए लिविंग रूम का साइज़ तो 17.6 इंटू, मैं ज़रा कैलकुलेट भी कर लूँ, इंटू 11.6, तो आपका तकरीबन 204 स्क्वायर फीट का लिविंग रूम होता है। अब लिविंग रूम से आगे ऊपर ग्राउंड फ्लोर में जाते हैं तो आपको एक बेडरूम मिलता है और बेडरूम के साथ आपको ग्राउंड फ्लोर पे किचन मिलता है। जो थ्री यहाँ पे, अच्छा मैं एक बता बताना भूल गया स्टार्ट में कि यहाँ पे जो ऑप्शंस ऑफर किए जा रहे हैं पाँच मरला में वो दो तरह के ऑप्शंस हैं। एक है थ्री बेडरूम के ऑप्शंस और एक है फोर बेडरूम के ऑप्शंस। जो थ्री बेडरूम के ऑप्शंस हैं उनमें ग्राउंड फ्लोर पर एक बेडरूम और साथ किचन, साथ ड्राइंग डाइनिंग या लिविंग, और उसके अलावा फर्स्ट फ्लोर पर जाते हैं तो फर्स्ट फ्लोर पर आपको मिलते हैं एक बेडरूम सामने वाली साइड पे, यानी गैराज से बिल्कुल ऊपर वाला स्पेस जो बनती है वहाँ पे एक बेडरूम बनता है आपका, ड्राइंग रूम से ऊपर सॉरी एक बेडरूम वहाँ पे आता है विद अटैच बाथ, और उसके बाद दूसरी साइड पे जो अपोजिट साइड है वहाँ पे आपका एक बेडरूम आता है और सेंटर में लिविंग स्पेस ये थ्री बेड की है। फोर बेडरूम की बात करें तो लेफ्ट साइड पे एक चाइल्ड चाइल्ड बेडरूम ऐड हो जाता है, जिसका ऑलरेडी फोर्थ बेडरूम जो है वो इतनी स्पेस नहीं काउंट होती, बट देखा जाए तो फिर भी एक अच्छी सी स्पेस बन जाती है, आपको एक एक्स्ट्रा बेडरूम मिल जाता है। पाँच मरले घर में ज़ाहिर सी बात है कि ये वन यूनिट है, इसमें ऐसा नहीं कि आप स्टेयर्स से प्राइवेटली रेंट आउट कर सकें। अगर आपको ये घर रेंट आउट करना है तो ये सिंगल यूनिट रेंट आउट होगा, यानी कि आपने इसमें ये नहीं कर सकते कि एक पोर्शन रेंट आउट कर दिया ग्राउंड किसी और को और फर्स्ट फ्लोर किसी और को, क्योंकि जो घर की स्टेयर्स हैं वो अंदर से जाती हैं। तो आप ज़ाहिर सी बात है प्राइवेसी इस चीज़ में बहुत ज़्यादा मैटर करती है, तो मैटर प्राइवेसी करती है, तो ज़ाहिर सी बात है उस लिहाज से अकोमोडेट किया जाता है उसको। अभी दोबारा आते हैं जी ग्राउंड फ्लोर के डिस्कशन पे। ये वो वाला घर है जिसके मतलब पेंट्स वगैरह मुकम्मल हो चुके हैं और बाकी इसमें जो बैकग्राउंड पे आपको ये वॉशरूम नज़र आ रहा है, इसके साथ एडजस्टेंट इसके लॉन्ड्री का स्पेस है। और इस बेडरूम की जो डायमेंशन बनती है ग्राउंड फ्लोर में, बाथरूम की डायमेंशन बनती है eight point eight into five, तकरीबन फोर्टी स्क्वायर फीट का आपका बाथरूम है। और अगर देखा जाए बेडरूम का साइज़ तो सिक्सटीन इंटू इलेवन, तो आपका सिक्सटीन इंटू इलेवन बनता है approximate one seventy six square feet. One seventy six square feet जिसमें कबर्ड्स भी होंगी, सारा कुछ होगा। और बाकी इलेक्ट्रिकल, प्लम्बिंग, डिज़ाइन, एम ई पी जो होता है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिक, प्लम्बिंग, ये तीनों काम जो हैं घर में मुकम्मल हैं। तो घर आपका जो है, जो भी इंडिविजुअल इस घर को परचेज़ करेंगे डेफिनेटली वो अगले दो माह के बाद इसका possession ले सकते हैं। और possession से मुराद अगर ख़ुद आप यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली वो आपकी प्रॉपर्टी है। अगर आप इसे रेंट आउट करना चाहते हैं तो प्रॉपर्टी तो आपकी होगी, बट वो प्रॉपर्टी जो सोसाइटी की तरफ से यानी मैनेजमेंट की तरफ से उसको रेंट आउट किया जाएगा टू the reasonable person जो इसको प्रॉपर्टी को मेंटेन भी कर सकें। क्योंकि मेन कंसर्न जो होता है आमतौर पे वो होता है प्रॉपर्टी की मेंटेनेंस का। ले तो सारे लेते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है रेंट आउट जब टेनेंट्स आते हैं तो वो फिर अपने उनकी ज़ाती उसमें तो कोई एक्सपेंस नहीं आया होता। अब किसने सवा करोड़ लगा के कर लिया होगा जिसने घर में पचास हज़ार या चालीस हज़ार रेंट पर रहना है, या पचास हज़ार वाला बंदा इस घर को उस तरह से मेंटेन तो नहीं करेगा ना। तो ज़ाहिर सी बात है आपको एक एडवांटेज है उन मेंबर्स के लिए स्पेसिफिकली जिन्होंने यूके में रहते हुए यहाँ पे विलास बुक करवाए हैं, पाँच मरला के ट्रिवलीज में हों या पाँच मरला के स्मार्ट विलास हों, जिन्होंने करवाए हैं वो सोसाइटी को अपने विला का एक कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद हर मंथ उसका रेंट रिसीव कर सकते हैं। और जो विला की प्राइस है उसमें जो एस्केलेशन है, मैं विला की प्राइस पे आता हूँ। अब दो हज़ार पचास स्क्वायर फीट कवर्ड एरिया है। इस वक्त पाकिस्तान में जो एवरेज कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जा रही है अच्छे मतलब ए प्लस मटीरियल के साथ, वो जा रही है आपकी तकरीबन पचपन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट। तो एक करोड़ बारह लाख पचहत्तर हज़ार का सिर्फ आपका जो विला की कॉस्ट है। अगर मैं जाऊँ पचपन सौ पर स्क्वायर फीट पे, उसमें अगर लेट से आजकल मैं प्लॉट की कीमत लगाऊँ चालीस लाख रुपया, तो तकरीबन आपको एक करोड़ बावन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का खुद विला पड़ता है अगर आप खुद कंस्ट्रक्ट करें तो। अब खुद कंस्ट्रक्शन से मुराद है कि आपने इस पर नज़र भी रखनी है, टाइम भी स्पेंड करना है, सारा कुछ करना है। ऑन the counter side आप रीसेल में यही तकरीबन आपको एक करोड़ पंद्रह, एक करोड़ बीस लाख की प्राइस में विलास मिल जाते हैं। आप कैश पे प्रोक्योरमेंट करते हैं तो पहली बात तो आपको तकरीबन ट्वेंटी परसेंट की सेविंग यहाँ से आती है अगर खुद बनाते हैं तो। खुद बनाते हैं एक करोड़ बावन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का है, और अगर आप मार्केट से ख़रीदते हैं तो आपको तकरीबन एक करोड़ पंद्रह से एक करोड़ बीस लाख के दरमियान में है। तो वो कॉस्ट जो बनती है वो तकरीबन आपको ईजिली ट्वेंटी से ट्वेंटी थ्री परसेंट का वहाँ से सेविंग मिल जाती है। अब आते हैं दूसरी साइड पे रेंटल वैल्यू पे। जब विला आपको डे वन से रेंटल वैल्यू शुरू हो जाएगा, प्राइस साथ अप्रिशिएट करती रहेगी। लेट से आज से सात साल बाद, आठ साल बाद आप बेचते हैं तो सिर्फ जो प्लॉट की कीमत होगी नीचे वो शायद एक करोड़ पे आओ।
कंस्ट्रक्शन कॉस्ट मिलाएं तकरीबन आपका ये ढाई तीन करोड़ का विला होगा, तो एटलीस्ट आपकी जो प्रिंसिपल अमाउंट है उस पर आप एक्सपेक्ट करें तकरीबन twenty five to thirty percent appreciation per year ये ऐड होगा, प्लस आपको जो रेंटल वैल्यू मिलेगी, अगर मैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ इसकी रेंटल वैल्यू लगाऊं पाँच मरला विला की, तो पाँच मरला विला की रेंटल वैल्यू अगर मैं इसकी लॉन्चिंग प्राइस के हिसाब से देखूं तो तकरीबन आपको eight percent seven to eight percent जो है पर मंथ इसका रेंट जो है वो एक्सपेक्टेड है। क्योंकि ये विलास इसलिए बहुत रीजनेबल प्रोडक्ट बनती है क्योंकि विलास ने अभी रिसेंट डेज़ में बहुत ज़्यादा अच्छा गेन लिया है in terms of construction cost, क्योंकि पाकिस्तान में जैसे डॉलर ने अप्रिशिएट किया है तो विलास या इस तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी प्राइसेस में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है, स्पेसिफिकली इन कंस्ट्रक्शन कॉस्ट। जो कंस्ट्रक्शन मटीरियल जो फोर्टी ग्रेड स्टील इस्लामाबाद में मिल रहा था एक लाख दो हज़ार टन, यानी हज़ार किलो एक लाख दो हज़ार का, आज वही स्टील का रेट जो है तकरीबन आपका साढ़े तीन लाख रुपए टन है। जो सीमेंट का बैग आपको मिल रहा था तीन सौ पच्चीस रुपये का, आज वही सीमेंट का बैग आपका ग्यारह सौ अस्सी रुपये का है। अगर आप क्रश की बात करें, सैंड की बात करें, लेबर की बात करें, आप ईंट की बात करें, किसी भी कंस्ट्रक्शन मटेरियल की बात करें तो आपको उसके रेट्स में एटलीस्ट टू हंड्रेड से टू हंड्रेड फिफ्टी परसेंट का डिफरेंस नज़र आता है। पहले यही विलास जो थे सोसाइटी ने twenty four hundred per square feet के ग्रे स्ट्रक्चर के रेट पे कॉन्ट्रैक्ट दिया था और आज यही जो ग्रे स्ट्रक्चर है तकरीबन आपका पैंतालीस सौ रुपये पर स्क्वायर फीट पड़ता है। तो आपको इससे आइडिया हो सकता है कि ये जो प्रोडक्ट है आपकी इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से प्लस आपको डे वन से आपके इनकम पॉइंट ऑफ व्यू से कितनी ज़्यादा ईजी है, क्योंकि आपने किसी थर्ड पार्टी के पीछे नहीं भागना कि मेरा जो घर है उसको रेंट आउट कर दें। आपने सोसाइटी से कॉन्ट्रैक्ट करना है, आप जाने सोसाइटी जाने, आप मालिक हैं प्रॉपर्टी के, आपको पर मंथ रेंट रिसीव होता रहेगा, per month, per quarter, semi annually या एनुअली, यानी साल साल बाद आपको रेंट इकट्ठा या साल का रेंट इकट्ठा एडवांस आपको रिसीव होता रहेगा। तो मेरे ख्याल में बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटी बनती है in terms of investment. So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या Lahore Smart City में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।